नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel S1 coaching center में। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग एक बार फिर से railway ALP एवं टेक्नीशियन में पूछे गए मैथ के कुल 20 क्वेश्चंस का डिटेल सॉल्यूशन करने जा रहे हैं, ठीक है। जिसमें आज की वीडियो में हम लोग 17 अगस्त 2018 शिफ्ट 2 के क्वेश्चंस को देखेंगे। बाकी शिफ्ट की वीडियो जिसने नहीं देखे वो ऊपर के आई बटन या फिर चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इस शिफ्ट का सबसे पहला क्वेश्चन क्या है। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन क्या है कि दो इनलेट पाइपों में से एक की दक्षता दूसरे की तुलना में दोगुनी है, ठीक है। दोनों एक निकास पाइप के साथ कार्य करते हुए जो एक टंकी को आठ घंटे में स्वयं खाली कर सकता है, खाली टंकी को आठ घंटे में भर सकते हैं। उसके बाद क्या कि कम दक्षता वाले इनलेट पाइप को खाली टंकी को अपने आप भरने में कितने घंटे लगेंगे, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहली बात यहाँ पे क्या है कि दो पाइप है, ठीक है, जिसमें से क्या बोलता है एक की जो दक्षता दूसरे की तुलना में दोगुनी है। मान लेते हैं ये पाइप एक है, ठीक है, और ये पाइप मान लेते हैं दो है। तो यहाँ पे देखिए, मान लेते हैं अगर ये दो एक है तो इसका दूसरा क्या है, ये दो गुना हो जाएगा, ठीक है। फिर क्या बोलता है कि दोनों एक निकास पाइप के साथ कार्य करते हुए एक टंकी को आठ घंटे में खाली कर सकता है। मतलब अगर ये दोनों मिल जाएगा, मतलब यहाँ पे ये दो, ये कैपेसिटी यहाँ पे एक, तो कितना हो टोटल तीन हो गया, तो ये मिल जाएगा तो यहाँ पे कितना, ये आठ, तो कितना ये चौबीस घंटे में ये खाली कर सकता है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है खाली टंकी को आठ घंटे में भर सकता है। पहले यहाँ पे कितना था, चौबीस घंटे में क्या खाली कर सकता है, वो खाली कर सकते हैं का मतलब क्या, वहाँ पे माइनस में लेंगे, ठीक है, और आठ घंटे में भर सकता है। तो अब यहाँ पे क्या चौबीस और आठ का एलसीएम ले लेंगे, तो चौबीस और आठ का एलसीएम कितना हो गया, चौबीस हो गया, ठीक है। अब देखिए चौबीस से चौबीस कटेगा एक बार में, तो ये माइनस में माइनस में रह जाएगा, ठीक है। उसी प्रकार देखिए यहाँ पे आठ से चौबीस कटेगा तीन बार में, यहाँ पे तीन हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे ये माइनस है, ये प्लस है, तो यहाँ पे घटेगा कितना, तीन में से घटेगा दो हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बोला था कि कम दक्षता वाली इनलेट पाइप को खाली टंकी को अपने आप भरने में कितने घंटे लगेंगे, तो यहाँ पे ये दो हो गया। टोटल कैपेसिटी कितना था, चौबीस था, यानी कि जब चौबीस को जब दो से डिवाइड करेंगे तो फाइनली कितना होगा, बारह घंटे लगेगा, ठीक है। यानी कितना लगेगा इसको भरने में, बारह घंटा, ठीक है। यानी कि यहाँ पे ऑप्शन तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या, क्या कि दो पाइप किसी खाली टंकी को अकेले क्रमशः पच्चीस और चालीस घंटे में भर देते हैं, जबकि एक तीसरा पाइप भरी हुई टंकी को सोलह घंटे में खाली कर देता है, ठीक है। फिर बोलता है कि जब दोनों, फिर कब तक जब टैंक पूरी तरह से खाली होता है और तीनों पाइपों को एक साथ चला दिया जाए तो टैंक कितने समय में भर जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहली बात यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पे कहना ये पच्चीस घंटे, यहाँ पे फिर ये चालीस घंटे, ये दोनों भर सकता है, अब बाकी सोलह घंटे में खाली कर सकता है, खाली करने वाले को मानस में लेते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे पच्चीस, चालीस और सोलह, ये तीनों का यहाँ पे एलसीएम ले लीजिए, तो तीनों का एलसीएम कितना होगा, चार सौ हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए पच्चीस से चार सौ कटेगा कितनी बार में, सोलह बार में कटेगा। फिर देखिए चालीस से चार सौ कटेगा कितनी बार में, दस बार में। फिर चार सौ को सोलह से काटेंगे कितनी बार में, पच्चीस बार में, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ये दोनों तो पॉजिटिव में था, यानी कि छब्बीस, यानी कि यहाँ पे देखिए सोलह प्लस दस कितना होगा, छब्बीस, छब्बीस में से पच्चीस घटा दीजिए तो कितना बचेगा, एक बचेगा, ठीक है। यानी कि ये हो गया। उसके यहाँ पे क्या बोला था कि उसको भरने में कितने दिन लगेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल कैपेसिटी था, यानी कि यहाँ पे कितना आपके चार सौ था, ये कितना था आपके चार सौ था, ठीक है। अब चार सौ में से यहाँ पे क्या कि चौबीस इसको डिवाइड कर दीजिए, तो यहाँ पे देखिए फाइनली यहाँ पे कितना हो गया, इसको चार का टेबल से काटिए छः बार में कटेगा, ये आपका सौ बार में कटेगा, ठीक है। उसी प्रकार फिर देखिए दो का टेबल से काटिए तीन बार में, ये कटेगा पचास बार में। जब इसको मिक्स में चेंज करें तो कितना होगा सोलह पूर्णांक यहाँ पे कितना एक बटे यहाँ पे सोलह पूर्णांक दो बटे यहाँ पे कितना तीन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जब दिन में हमको चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, इसको चौबीस से फिर गुना कर दे, तो तीन से चौबीस कटे आठ बार में, आठ गुना कितना दो, आठ गुना तो कितना सोलह, यानी कि सोलह दिन और सोलह घंटे लगेंगे, ठीक है, यानी कि सोलह दिन और सोलह घंटे। तो कहाँ पर देखिए आपका ऑप्शन तीन में, तो ऑप्शन तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या क्या कि एक व्यक्ति 40 किलोमीटर पर घंटा की गति से गाड़ी चलाकर ऑफिस एक मिनट पहले पहुंच जाता है। फिर बोलता है कि जबकि 36 किलोमीटर पर घंटा की गति से चलाने पर वह ऑफिस तीन मिनट तीन मिनट देरी से पहुंचता है। तो बोलता है कि घर से ऑफिस जाने में वह कितनी दूरी तय करता है, ठीक है। तो देखिए इस टाइप के सवालों को बनाने का एक तरीका क्या होता है, जैसे देखिए ये मान लेते हैं एस वन होता है, ठीक है, यहाँ पे क्या एस टू, एस वन का मतलब क्या पहला स्पीड और दूसरा स्पीड यहाँ पे, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या करते हैं दोनों का यहाँ पे माइनस करते हैं कि ये एस वन माइनस यहाँ पे कितना ये एस टू होता है, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए अगर यहाँ पे जो टाइम है अगर विपरीत होगा, मतलब अगर ऑपोजिट होगा, एक घटेगा और एक बढ़ेगा तो वहाँ पे जुट जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर सेम होगा, अगर दोनों घटेगा या फिर दोनों बढ़ेगा तो वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे एक पहले हो रहा है और एक बाद में हो रहा है, यहाँ पे विपरीत हो रहा है, ऑपोजिट हो रहा है, तो दोनों पे ऐड कर देंगे। तो तीन और यहाँ पे कितना चार, तो ये मिनट है, तो मिनट को क्या करेंगे घंटा बनाने के लिए साठ से डिवाइड कर देते हैं, तो चार बटे कितना यहाँ पे साठ हो गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एस वन कितना था, पहला स्पीड कितना था चालीस था, दूसरा स्पीड कितना था छत्तीस था, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए चालीस में से छत्तीस घटे कितना हो गया, ये पर चार हो गया, और यहाँ पे कितना था ये चार था, यहाँ पे कितना आपका साठ था। ये देखिए चार और ये चार कट जाएगा, फिर देखिए ये जीरो ये जीरो कट जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे छः से छत्तीस करेगा कितना छः बार में, फिर छः गुना चार करिए कितना हो गया चौबीस हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या पूछा था कि घर से ऑफिस जाने में कितना दूरी तय करेगा, यानी कि ये जो फॉर्मूला था डिस्टेंस का था, यानी कितना लगेगा चौबीस किलोमीटर लगेगा, ठीक है। यानी कि यहाँ पे ऑप्शन तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे क्या करना था, इस फॉर्मूले को याद रखना था, ठीक है। इस फॉर्मूले के सहारे से इसको बना सकते हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या क्या कि कुछ एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्कों से मिलकर तिरानवे रुपये पचहत्तर पैसे बनते हैं, ठीक है। फिर बोलता है कि उनकी संख्या जो है दिया है, सिक्कों का जो संख्या वो दिया है, कितना दिया है तो तीन चार और पाँच का रेशियो में दिया है, ठीक है। तो बोलता है कि प्रत्येक प्रकार के सिक्कों की संख्या ज्ञात करिए। तो देखिए सबसे पहले कितना था तीन रेशियो, यहाँ पे कितना ये चार था, यहाँ पे कितना ये पाँच था, इसको एक्स मान लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कितना था एक एक रुपया, यहाँ पे तीन कर दीजिए, ठीक है। फिर यहाँ पे कितना एक चार गुना पे कितना आपका एक बटे दो हो गया, फिर यहाँ पे कितना ये पाँच बटे यहाँ पे चार एक्स हो गया, ठीक है। अब देखिए सबको यहाँ पे ऐड कर लीजिए, यहाँ पे कटेगा दो बार में, यहाँ पे यहाँ पे तीन एक्स बनेगा, यहाँ पे कितना आपका दो एक्स बनेगा, यहाँ पे कितना आपका पाँच बटे यहाँ पे चार एक्स बनेगा, ठीक है। इसको एलसीएम ले लीजिए, यहाँ पे कितना ये चार, यहाँ पे कितना चार तिया बारह एक्स, यहाँ पे कितना ये आठ एक्स प्लस यहाँ पे कितना ये पाँच एक्स, ठीक है। यहाँ पे बारह प्लस बीस, बीस प्लस पाँच पच्चीस, पच्चीस बटे चार एक्स हो गया यहाँ पे। अब यहाँ पे देखिए पच्चीस बटे यहाँ पे चार एक्स का वैल्यू दिया था कितना आपका तिरानवे पॉइंट यहाँ पे कितना सात पाँच दिया था। देखिए अभी जब इसको चार से यहाँ से गुना कर देंगे तो फाइनली कितना होगा, देखिए यहाँ पे जीरो जीरो यहाँ पे कितना ये पाँच यहाँ पे सात, तीन सौ पचहत्तर हो जाएगा, ठीक है, पॉइंट के बाद हट जाएगा। अब फिर पच्चीस का टेबल को काटिए, कितनी बार में कटेगा पच्चीस का पच्चीस, उसके यहाँ पे पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, ठीक है, पंद्रह बार में कट जाएगा। अब देखिए यहाँ पे एक्स का मान कितना आ गया, एक्स का मान होगा पंद्रह आ गया, ठीक है। यहाँ पे पूछा था कि प्रत्येक सिक्कों की संख्या बताइए, तो सिक्कों की संख्या का अनुपात यहाँ पे कितना था तीन चार पाँच था।
यानी कि तीन गुना पंद्रह करेंगे तो कितना होगा, पैंतालीस होगा। फिर चार गुना पंद्रह करेंगे साठ होगा, फिर पाँच गुना पंद्रह करेंगे तो पचहत्तर होगा। यानी कि पैंतालीस, साठ और पचहत्तर कहाँ पर है देखिए आपका ऑप्शन एक में, तो एक इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला सवाल देखते हैं क्या क्या कि निम्न में से कौन सी संख्या है जो नौ से विभाज्य है, ठीक है। तो देखिए नौ से विभाज्य होने का तरीका क्या होता है, तो देखिए नौ से विभाज्य होने का तरीका ये होता है कि जितने भी डिजिट होता है सबका पहले सम करते हैं, ठीक है। सम करने के बाद अगर वो संख्या नौ से डिवाइड हो जाएगा तो पूरी संख्या नौ से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन से चेक करते हैं कि कौन सी संख्या नौ से डिवाइड होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे सम ऑफ डिजिट करते हैं। यहाँ पे देखिए एक प्लस दो तीन, तीन प्लस तीन कितना छः, छः प्लस दो कितना आठ, आठ प्लस एक कितना नौ, तो नौ नौ से डिवाइड हो जाएगा, यही इसका आंसर हो जाएगा, बाकी चेक भी नहीं करना है, बाकी आप चेक करके देख सकते हैं। वैसे भी देखिए मान लेते हैं इसको चेक करते हैं, पाँच प्लस चार कितना नौ, नौ तीन कितना बारह, बारह तीन कितना पंद्रह, पंद्रह प्लस पंद्रह प्लस एक सोलह, क्या सोलह नौ से डिवाइड होगा, नहीं होगा, इसका आंसर नहीं होगा, ठीक है। तो इस तरह यहाँ पर किसी का नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी इसका आंसर निकल चुका है, यानी कि हम कह सकते हैं कि सवाल का क्या होगा, ऑप्शन एक इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला सवाल देखते हैं क्या क्या कि किसी समचतुर्भुज की एक भुजा की जो लंबाई है ज्ञात करना है यहाँ पे, ठीक है। बोलता है कि जिसका क्षेत्रफल यहाँ पे दिया है कितना चौबीस वर्ग सेंटीमीटर और इसके विकर्ण के लंबाई का योग दिया है कितना चौदह सेंटीमीटर दिया है। देखिए मान लेते हैं सबसे पहले क्या करते हैं, एक फिगर बनाते हैं, ठीक है। तो देखिए ये फिगर है, ये फिगर है। अब देखिए यहाँ पे मान लेते हैं कि समचतुर्भुज का मतलब क्या होता है, एक काइट के जिस जैसा फिगर होता है, ठीक है, जिसमें से यहाँ पे क्या चारों साइड इसका बराबर होता है। अब देखिए यहाँ पे क्या बोलता है कि इसकी एक भुजा की लंबाई जो है उसकी क्षेत्रफल जो दे दिया है, मान लेते हैं इसका देखिए इसका डायगोनल है, ठीक है, ये डायगोनल दे दिया है, जिसमें से इसका विकर्ण यानी कि विकर्ण मैंने क्या डी वन, डी वन की जगह मान लें एक्स वाई मान लेते हैं, ठीक है, यानी कि यहाँ पे एक्स प्लस यहाँ पे वाई, इसका सम दिया कितना आपका चौदह दिया, ठीक है। फिर देखिए इसका क्षेत्रफल क्या था, जब समचतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालना होता है मतलब क्या था वो एक बटे दो, यहाँ पे डी वन गुना डी टू, यहाँ पे डी वन डी टू क्या मानते हैं एक्स और वाई, यहाँ पे ये एक्स गुना पे वाई मानते हैं, ठीक है। इसका एरिया दिया था कितना चौबीस दिया था। अब देखिए जब यहाँ पे एक्स वाई करेंगे तो यहाँ पे फाइनल चौबीस गुना कितना आपका अड़तालीस हो गया, ठीक है। यानी कि देखिए एक्स इंटू वाई कितना अड़तालीस आया और एक्स प्लस वाई कितना चौदह आया। अब यहाँ से इसको सॉल्व करके एक्स वाई का मान निकाल लीजिए, या तो एक तरीका क्या है कि इसको ऑप्शन से ऐसा कोई दो डिजिट सेलेक्ट करिए ताकि दोनों को सेटिस्फाइड कर सके, ठीक है। जैसे देखिए मान लेते अगर हम आठ प्लस यहाँ पे छः करते हैं तो आठ प्लस छः कितना चौदह होता है, ये सेटिस्फाइड कर गया। फिर आठ गुना छः करते हैं कितना अड़तालीस हो गया, ये भी सेटिस्फाइड कर गया, ठीक है। यानी कि हम कह सकते हैं कि यहाँ पे जो इसका दो डायगोनल होगा वो कौन कौन होगा, एक आठ होगा एक छः होगा, ठीक है। तो ये पूरा डायगोनल आठ हो गया, पूरा डायगोनल छः हो गया, तो उसका आधा करेंगे देखिए एक बार चार हो गया, ये आपका कितना तीन हो गया, ठीक है। जब इसको जब अभी देखिए कोई भी जब एक समचतुर्भुज का जब डायगोनल आपस में कट करता है तो नाइन्टी डिग्री पे कट करता है, ठीक है। और जब इसमें जो ट्रायंगल बनता है वो पाइथागोरस यहाँ पे ले लेगा, अगर ये चार है ये तीन है तो ये पाइथागोरस के तो ये कितना निकलेगा, पाँच निकलेगा। यानी कि हम कह सकते हैं कि जो समचतुर्भुज का जो साइड होता है वो कितना आएगा, पाँच पाँच करके इसका आएगा, ठीक है। यानी कि इसका साइड कितना होगा, पाँच सेंटीमीटर हो जाएगा। तो कहाँ पर देखिए आपका ऑप्शन तीन में तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद अगला सवाल देखते हैं क्या क्या कि किस वर्ष पिछले वर्ष की तुलना में जनसंख्या में प्रतिशत वृद्धि सबसे ज़्यादा है। तो देखिए यहाँ पे एक डायग्राम दिया है, ठीक है, इसमें बताना है कि किस वर्ष सबसे ज़्यादा वृद्धि हुआ है। यहाँ पे देखिए इक्यानवे, देखिए उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ इकसठ तक, यहाँ से दस से तीस हो गया, ठीक है। फिर यहाँ से तीस से चालीस हो गया, चालीस से पचास, पचास से साठ, साठ से सत्तर हो गया। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि बाकी सब में दस दस का इंक्रीज हुआ है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा इंक्रीज किसमें हुआ है, इक्यावन से लेकर के इकसठ में, यानी कि इकसठ में इंक्रीज हुआ है, क्योंकि यहाँ पे देखिए दस से तीस हो गया, यानी कि बीस का इंक्रीज हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा इसका आंसर ऑप्शन, यहाँ पे ऑप्शन एक इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
चलिए उसके बाद अगला सवाल देखते हैं क्या क्या कि यह आलेख एक परिवार के प्रति माह के घरेलू व्यय को दर्शाता है, ठीक है। फिर बोलता है कि यदि परिवार की आय जो है वो कितना तैंतीस हज़ार छः सौ पचास है, ठीक है। तो बोलता है कि परिवार के द्वारा मनोरंजन और भोजन पर एक महीने में किया गया कुल व्यय निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहली बात यहाँ पे देखिए कि जो परिवार के द्वारा मनोरंजन कौन है, तो देखिए यहाँ पे मनोरंजन कौन है, देखिए यहाँ पे ये वाला है, ठीक है, यानी कि ये कौन है, ये वाला है, यानी कि नौ है, मनोरंजन कितना है आपका नौ है, ठीक है। उसके यहाँ पे देखिए क्या है, भोजन, भोजन की खाना, खाना पे यहाँ पे कितना पच्चीस है, यानी कि ये पच्चीस है। तो यहाँ पे क्या होता है कि यदि परिवार की कुल आय दे दिया यहाँ पे, कुल आय का मतलब देखिए यहाँ पे सब परसेंटेज जब में है तो सब सौ परसेंट यहाँ पे हुआ होगा, ठीक है। यानी हम कह सकते हैं कि सौ परसेंट इसका वैल्यू दिया कितना इतना, तो निकालना कितना, ये दोनों का कुल निकालना, यानी कि देखिए पच्चीस प्लस नौ कितना होगा चौंतीस, यानी कि निकालना किसका चौंतीस का है, ठीक है। यानी कि हम कह सकते हैं कि जब सौ का वैल्यू दिया है कितना तैंतीस हज़ार छः सौ पचास दिया है, तो निकालना कितना है ये दोनों का, ये दोनों का कितना आया था चौंतीस आया था, ठीक है। यानी कि हम कह सकते हैं कि तैंतीस छः सौ पचास नीचे यहाँ पे कितना आपका सौ हो गया, ठीक है। हर यहाँ पर रुपये में कितना थर्टी फोर, यानी कि गुना कर दीजिए। जब इसको देखिए सॉल्व करिएगा, जब गुना करिएगा तो इसका फाइनल आंसर कितना आएगा, देखिए जो आंसर है वो कितना आएगा, होगा ग्यारह चार सौ इकचालीस, ठीक है। यानी कि यहाँ पे ऑप्शन क्या होगा चार इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला सवाल देखते हैं क्या है कि यदि किसी आंकड़े के माध्य, माध्यिका और बहुलक को ए, बी और सी, ठीक है, मतलब यहाँ पे क्या हुआ कि माध्य को ए से डिनोट करा जाता है, माध्यिका को बी से डिनोट करा जाता है और बहुलक को सी से डिनोट करा जाता है, ठीक है। तो बोलता है कि उसमें से ए और बी यानी कि यहाँ पे माध्य और माध्यिका का मान दे दिया कितना नौ और आठ दे दिया, ठीक है। तो बोलता है बी और सी यानी कि बी कौन है, माध्यिका और बहुलक का अनुपात निकालना है यहाँ पे, ठीक है। तो देखिए एक फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला क्या था कि बहुलक का, ठीक है, क्या होता है कि बहुलक का फॉर्मूला क्या होता है कि होता है थ्री गुना माध्यक, ठीक है, थ्री गुना क्या होता है माध्यक होता है, और यहाँ पे माइनस क्या होता है दो गुना पे क्या माध्य होता है, ठीक है। ये फॉर्मूला याद रखिएगा क्योंकि बहुलक बराबर क्या होता है तीन गुना माध्यक घटा टू गुना माध्य होता है, ठीक है। यानी कि इसको इंग्लिश में अगर बोलेंगे तो यहाँ पे क्या है आपका मोड हो जाएगा, ठीक है, ये मोड हो जाएगा, यहाँ पे क्या ना ये थ्री इंटू यहाँ पे क्या ना आपका ये मीडियन हो जाएगा, ठीक है, ये मीडियन होगा, यहाँ पे ये टू माइनस यहाँ पे कितना ये मीन हो जाएगा, ठीक है, ये मीन हो गया। तो देखिए यहाँ पे क्या बोला था कि जो ए बी यानी कि यहाँ पे क्या था ये माध्य और माध्यिका यहाँ पे दिया था, ठीक है। माध्य यहाँ पे कौन दिया था, देखिए माध्य आपका नौ दिया था, यानी कि यहाँ पे देखिए आपका नौ दिया है, इसमें यहाँ पे दो से गुना कर लीजिए, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए माध्यक दिया था आठ दिया था, यानी कि यहाँ पे तीन गुना पे कितना आठ कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पे आठ दिया कितना हो गया, यहाँ पे चौबीस हो गया, फिर नौ अठारह हो गया, यानी कि चौबीस में अठारह कटेगा छः बचेगा, यानी कि छः क्या आया, छः आपका माध्य, यानी कि जो छः आया वो क्या है बहुलक आ गया, ठीक है। यानी कि यहाँ पे वही तो पूछा था, क्या पूछा था कि यहाँ पे जो माध्यक और बहुलक, तो माध्यक कितना था आपका आठ था और उसका मोड यानी कि बहुलक कितना आया छः आ गया, तो ये दोनों का रेशियो पूछा था, यानी कि यहाँ पे इसको काट दीजिएगा तो कितना आएगा आपका चार बार में कटेगा, आपका तीन बार में कटेगा, ठीक है, यानी कि चार रेशियो तीन इसका आंसर आ जाएगा। यानी कि कहाँ पर देखिए आपका ऑप्शन चार में, तो चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद अगला सवाल देखते हैं क्या, क्या कि यदि समीकरण चार एक्स प्लस तीन वाई प्लस पाँच बराबर जीरो और छः एक्स माइनस के वाई माइनस सात बराबर जीरो हो, जिसमें से कोई हल ना हो तो के का मान निकालना है, ठीक है। तो देखिए जब इस टाइप का इक्वेशन का सवाल दिया रहता है, जब कोई हल ना होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, यहाँ पे ए वन बट यहाँ पे ए टू होता है, बराबर यहाँ पे क्या होता है ए बी वन बट यहाँ पे क्या ए बी टू होता है, इक्वल टू नॉट क्या होता है यहाँ पे C one by C two होता है, ठीक है। ये किसकी कंडीशन में होता है, ये तब होता है जब कोई बोला जाता है सवाल में कोई हल ना हो, ठीक है, नो एनी सोल्यूशन, तो उसके लिए कंडीशन यूज करा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पे चार एक्स प्लस तीन वाई प्लस पाँच बराबर जीरो है, ठीक है, जिसमें से यहाँ पे हम कह सकते हैं ये का मान कितना है चार है, ये टू का मान यहाँ पे कौन है छः है, ठीक है।
उसी प्रकार यहाँ पे देखिए बी वन, बी वन के यहाँ पे कौन है, तीन है, ठीक है। यहाँ पे बी टू, बी टू के जगह पे कौन है, माइनस की है, ठीक है, ये हो गया। तो यहाँ से के का मान निकाल लेते हैं। देखिए मान लेते हैं यहाँ पे कितना होगा, जब दो से काटेंगे दो बार में कटेगा, यहाँ पे तीन बार में कटेगा, ठीक है, तीन गुना तीन कितना नौ हो गया, यहाँ पे नीचे आपका दो आ गया, ठीक है। यानी कि जब नौ को दो से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, चार पॉइंट पाँच आएगा, लेकिन ये माइनस इसमें आके बैठ जाएगा, यानी कि माइनस चार पॉइंट पाँच इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो कहाँ पर देखिए आपका ऑप्शन तीन दशमलव तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं क्या क्या कि चार प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से बारह सौ पचास की धनराशि पर छः वर्षों का ब्याज कितना होगा, ठीक है। तो देखिए सबसे पहली बात यहाँ पे क्या करेगी, क्या बोला कि चार परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर से बारह सौ पचास की धनराशि छः वर्षों का ब्याज कितना होगा ना। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए बारह सौ पचास है, ठीक है, यहाँ पे कितना चार साल के लिए, यहाँ पे कितना छः वर्ष के लिए, ठीक है। इसको यहाँ पे सौ से निकाल दीजिए, ये कटेगा ये कटेगा, उसका देखिए पाँच का टेबल से कटेगा कितना पच्चीस बार में, ये कटेगा आपका दो बार में, फिर दो से यहाँ पे चार कर दिए दो बार में, फिर देखिए छः दिना बारह, बारह पंचे कितना आपका साठ हो गया, हाँ तो कितना छः, बारह चौबीस प्लस छः कितना तीन सौ, यानी यहाँ पे तीन सौ हो गया, इसका ब्याज कितना होगा तीन सौ हो गया, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। आसान सवाल था ये, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं क्या, क्या कि दो वृत्तों की त्रिज्या दिया है, कितना दिया तीन अनुपात कितना दिया तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर और चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। और बोलता है कि उनके केंद्रों के बीच का दूरी भी दे दिया कितना दस सेंटीमीटर, ठीक है। तो बोलता है कि अनुप्रस्थ उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा की लंबाई यहाँ पे निकालना है, ठीक है। उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा की लंबाई के लिए मान लीजिए एक फॉर्मूला होता है, ये देखिए फिगर हो गया, ठीक है, इसका यहाँ पे निकालना है। ये देखिए यहाँ पे सेंटर यहाँ पे दिया गया है, मान लेते दूसरा जी कितना एक आर दिया चार पॉइंट पाँच दिया, और यहाँ पे कितना तीन पॉइंट पाँच दिया, ठीक है। इसका डिस्टेंस दे दिया था, कितना दिया था दस सेंटीमीटर दिया था, तो ये निकालना है, ठीक है। तो देखिए ये निकालने का फॉर्मूला क्या था, फॉर्मूला देखिए यहाँ पे क्या होता है कि ये जो ये जो डी होता है ना, यहाँ पे क्या ये डी स्क्वायर होता है, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या होता है ये R one plus R two, ये R one plus R two का स्क्वायर कर देते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे डी का मान यहाँ पे कितना डिस्टेंस कितना दिया दस दिया था, यानी यहाँ पे दस का स्क्वायर कितना हो गया सौ हो गया, ठीक है। फिर यहाँ पे माइनस देखिए आर वन और are to, are one कितना है चार पॉइंट पाँच, are to कितना तीन पॉइंट पाँच, दोनों को जब जोड़ देंगे तो कितना होगा आठ, और आठ का स्क्वायर कितना चौंसठ हो गया, ठीक है। अरे रूट के अंदर आएगा, यानी कि सौ में से चौंसठ माइनस होगा तो कितना होगा आपका छत्तीस बनेगा, यानी कि छत्तीस का क्या रूट कितना होगा छः होता है, यानी कि इसका आंसर कितना छः हो गया, ठीक है। यानी कि यहाँ पे ऑप्शन चार इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला सवाल देखते हैं क्या कि एक धनराशि पाँच परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज पर तीन पूर्णांक एक बटे चार वर्ष के अंत में कुल सत्ताईस सौ नब्बे हो जाती है, ठीक है। तो बोलता है कि निवेश की गई राशि कितनी थी, तो देखिए मान लेते हैं निवेश की गई राशि सौ थी, ठीक है। तो सौ का मान लेते हैं यहाँ पे कितना पाँच परसेंट, यहाँ पे कितना चार तिया बारह एक तेरह, तेरह बटे चार निकाल लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। और परसेंटेज के लिए यहाँ पे सौ से गुना कर देते हैं, ये यहाँ पे कटेगा, यहाँ पे नीचे कितना आपका चार था, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ये कितना हो गया तेरह पच्चीस कितना पैंसठ प्लस यहाँ पे चार हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे कितना होगा पैंसठ बटे चार हो गया, ठीक है। जिसमें से ये क्या निकाली, ये अभी जो निकाली ये आपका ब्याज निकाली, ठीक है। तो ब्याज निकला कितना पैंसठ बटे चार, वो मूलधन कितना माने थे सौ माने थे। जब ब्याज और मूलधन दोनों को जोड़ देंगे तो क्या निकलेगा मिश्रधन, यानी कि मिश्रधन का ही तो वैल्यू दिया था अपना, यानी कि हम कह सकते हैं कि यहाँ पे सौ प्लस यहाँ पे कितना ये पैंसठ बटे यहाँ पे चार, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों को ऐड कर लीजिए, तो देखिए चार गुना सौ कितना चार सौ, चार सौ प्लस पैंसठ कितना चार सौ पैंसठ हो गया, नीचे आपका सौ हो गया, ठीक है। और नीचे कितना चार हो गया, यहाँ पे बराबर इसका वैल्यू दिया था कितना दो सात नौ जीरो दिया था, ठीक है। अब इसका मान यहाँ पे निकाल लीजिए, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे कितना ये सत्ताईस नब्बे, यहाँ पे कितना आपका ये यहाँ गुना चार हो गया, यहाँ पे कितना आपका चार सौ पैंसठ, यहाँ पे कितना आपका सौ हो गया, ठीक है। अब देखिए इसको काट लीजिए, जब देखिए पाँच का टेबल से काटेंगे तो नौ पच्चीस पैंतालीस, पाँच तिया पंद्रह, ठीक है, तिरानवे में कट जाएगा। फिर पाँच का टेबल से कटेगा आपका बीस बार में, फिर तिरानवे का टेबल से कटेगा कितनी आपका बार में, तीस बार में कटेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कितना होगा, चार गुना बीस करिए अस्सी, अस्सी गुना तीस करिए कितना, चौबीस सौ हो जाएगा, ठीक है। यानी कि इसका जो राशि था कितना था, चौबीस सौ था, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन एक इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला सवाल देखते हैं क्या क्या कि संख्या एक्स तीन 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 एक यदि ग्यारह से विभाज्य हो तो एक्स का मान निकालना है, ठीक है। तो देखिए कोई भी संख्या जब ग्यारह से डिवाइड होने का रूल क्या होता है कि अल्टरनेट सम ऑफ डिजिट करते हैं, ठीक है, वो दोनों को माइनस कर देते हैं और माइनस करने के बाद उसका जीरो या ग्यारह का कोई मल्टीपल होना चाहिए उसका, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए कितना था, ये एक्स था, यहाँ पे कितना तीन, यहाँ पे तीन, यहाँ पे तीन, यहाँ पे एक था, तो अल्टरनेट पहले सम करते हैं इसका, यहाँ पे एक्स प्लस यहाँ पे तीन प्लस एक कितना आपका देखिए एक्स प्लस यहाँ पे कितना चार हो गया, ठीक है। उसके बाद माइनस कर देते हैं बाकी अल्टरनेट को, देखिए यहाँ पे तीन प्लस तीन कितना छः हो गया, यहाँ पे छः कर देते हैं। ये जो बराबर होता है किसका, या तो जीरो होता है या तो ग्यारह का कोई मल्टीपल होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कितना ये एक्स प्लस यहाँ पे देखिए माइनस प्लस क्या था माइनस, यानी कि छः में से चार घटे तो माइनस दो हो गया, ठीक है। अब बराबर इधर जीरो ले लेते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक्स का मान कितना आ गया, एक्स का मान अब इधर आके दो हो गया, ठीक है। यानी कि हम कह सकते हैं कि यहाँ पे जो एक्स का मान आएगा क्या आएगा, दो आएगा, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे ऑप्शन तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद अगला सवाल देखते हैं क्या क्या कि छप्पन, चौरासी और एक सौ बारह का लघुत्तम समापवर्तन निकालना है, ठीक है। तो देखिए लघुत्तम समापवर्तन निकालने का तरीका देखिए यहाँ पे दो तरीका, या तो आप निकालिए जैसे आप निकालते हैं, ठीक है, इस तरह करके यहाँ पे। बाकी का तरीका क्या होता है जैसे यहाँ पे बताते हैं। मान लेते हैं अगर यहाँ पे बोलेंगे दो, दो चार और छः, ठीक है। अगर हम पूछते हैं कि दो चार छः का एलसीएम बताइए तो क्या करते हैं, देखिए इस तरीका क्या होता है, जो सबसे बड़ा डिजिट होता है ना उसका टेबल लिखते चलिए, ठीक है। जैसे यहाँ पे कौन है बड़ा छः, तो छः का टेबल लिखते चलिए, तब तक लिखते चलिए जब तक ये तीनों से कट नहीं जाए। छः का टेबल लिखेंगे तो यहाँ पे कितना होगा छः होगा, फिर यहाँ पे कितना बारह होगा। अब रुक जाना है, चेक करना कि देखिए यहाँ पे छः गुना छः होगा, क्या छः तीनों से कटेगा नहीं कट रही है, इसका आंसर नहीं होगा। फिर यहाँ पे देखिए क्या होगा कि छः दूना बारह होता है, क्या बारह जो है दो से चार से छः से कटता है, बिल्कुल कटता है, यानी कि इसका दो चार और छः का एलसीएम क्या होगा बारह हो जाएगा, ठीक है। यानी कि इस तरह का ही इसको चेक करा जाता है। मान लेते हैं अगर आप पूछेगा कि चार और पाँच का एलसीएम कितना होगा, तो यहाँ पे दोनों में बड़ा कौन है पाँच है, पाँच का टेबल लिखिए तब तक जब तक दोनों से नहीं कट जाए। तो देखिए पाँच पाँच का पाँच हो गया, फिर पाँच दूना दस हो गया, फिर पाँच तिया पंद्रह हो गया, पाँच चौके बीस हो गया। आप देखिए क्या चार और पाँच का एलसीएम पाँच होगा, नहीं, क्योंकि ये दोनों से नहीं कटेगा, ये नहीं होगा। क्या चार और पाँच का एलसीएम दस होगा, नहीं, क्यों, क्योंकि ये दोनों से नहीं कटेगा, ये भी नहीं होगा। क्या चार और पाँच का एलसीएम पंद्रह होगा, नहीं, क्योंकि पाँच से कटेगा चार से नहीं कटेगा, ये भी नहीं होगा। बाकी देखिए चार और पाँच का एलसीएम बीस होगा, क्यों, क्योंकि देखिए बीस जो है पाँच से भी कटेगा वो चार से भी कटेगा। यानी कि तरीका क्या होता है, जब भी कोई डिजिट दिया जाता हो और उसमें पूछा था कि उसका एलसीएम फाइंड करें, तो तरीका क्या होता है कि तो जो उसका लार्जेस्ट डिजिट होता है उसको पहले तब तक लिखते चलिए टेबल के फॉर्म में जब तक उसे सबसे नहीं कटने लगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या था कि छप्पन, चौरासी और एक सौ बारह का एलसीएम निकालना है, तो यहाँ पे तीनों में सबसे ग्रेटर कौन है, एक सौ बारह है, तो एक सौ बारह का टेबल तब तक लिखिए जब तक तीनों से नहीं कटी। सबसे पहले बात देखिए एक सौ बारह का टेबल जब लिखेंगे क्या उसमें चार सौ बीस आएगा, नहीं, तो इसका आंसर यहीं पे खत्म हो गया। फिर क्या एक सौ बारह का टेबल में दो सौ दस आएगा, नहीं, तो ये भी इसका आंसर नहीं होगा। बाकी यहाँ पे ऑप्शन ये दो तीन बचा हुआ है, अब इसमें चेक करते हैं क्या एक सौ बारह का टेबल जब लिखेंगे क्या एक सौ एक सौ अड़सठ आएगा, नहीं, तो ये भी इसका आंसर नहीं होगा, ठीक है। तो बाकी बच गया कौन, बाकी आपका ये बन गया, यानी कि आप इसका आंसर यही हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से भी आप चेक कर सकते हैं एग्जामों में, ठीक है, ऑप्शन एलिमिनेशन से भी।
चलिए उसके बाद अगला सवाल देखते हैं क्या कि पॉइंट नाइन का वर्गमूल किसके बराबर होगा, ठीक है। तो देखिए मान लेते हैं पॉइंट नाइन है, अब पॉइंट के बाद कुछ ना जीरो होता ही होता है, तो इसका जब एलसीएम निकालेंगे तो देखिए पॉइंट हटेगा यहाँ पे क्या ये पॉइंट बैठ जाएगा, ठीक है। अब देखिए नाइन्टी बन गया, तो नाइन्टी बन गया यानी कि ये इसका नियरेस्ट में जाना होता है, नियरेस्ट में कौन है, इसका नाइन ही है, तो यहाँ पे नाइन कर दीजिए, ठीक है। अब देखिए इसको यहाँ पे इंटू करके यहाँ लिखा जाता है तो ये इक्यासी हो गया, और इसको ऐड करके यहाँ लिखा जाता है कितना अठारह हो गया। अब देखिए नब्बे में से इक्यासी घटेगा तो कितना बचेगा, नौ बचेगा, ठीक है। अब फिर से यहाँ पे ये जीरो बैठाएंगे, जीरो बैठा दिए, लेकिन देखिए छोटा हो जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, एक जीरो और बैठा देंगे। अब यहाँ पे इसका नियरेस्ट में देखते हैं, इसका नियरेस्ट में क्या होगा, चार रखते हैं, यहाँ चार तो यहाँ चार हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जब चार यहाँ रखें तो चार यहाँ पे रखना होगा। अब इसको गुना करें, चार चौके सोलह हो गया, आठ चौके बत्तीस और एक तैंतीस हो गया, चार तीन कितना होगा सात हो गया, ठीक है। चार तीन कितना सात हो गया, क्योंकि यहाँ पे देखिए जब ये एक आठ पाँच पाँच जब पाँच रखते तो ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे चेक कर सकते हैं पच्चीस पच्चीस हो गया, आठ पंचे चालीस और दो कितना बयालीस हो गया, पाँच चार नौ, नौ सौ पचास ज़्यादा हो जाता है, इसलिए चार बार में दिए थे, ठीक है। उसके देखिए अभी फिर इसको ऐड करके लिखिए, यहाँ पे कितना चार एक चार प्लस चार आठ, यहाँ पे आठ, यहाँ पे एक हो गया, ठीक है। इसको घटा लीजिए, दस में से छः जगह चार बचेगा, दस में से तीन जगह सात बचेगा, यहाँ पे एक एक बचेगा, ठीक है। अब फिर यहाँ पे फिर यहाँ पे जीरो लगा दीजिए। अब इसका नियरेस्ट में कौन होगा, देखिए यहाँ पे आठ लगाना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आठ बार में दे दीजिए, तो यहाँ पर भी आठ देना होगा, फिर यहाँ पे जीरो लगाना होगा। तो यहाँ कि फाइनल इसका जो आंसर देख रहे हैं कितना का पॉइंट नाइन फोर एट आएगा, ठीक है, इसका समथिंग। तो कहाँ पर देखिए आपका ऑप्शन एक में एक इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगला सवाल देखते हैं क्या क्या कि पंद्रह भुजाओं वाले बहुभुज यानी संख्या निकालना है, ठीक है। तो देखिए किसी भी फिगर का अगर उसका विकर्ण की संख्या निकालना होता है तो उसका एक फार्मूला होता है, क्या होता है, तो देखिए फार्मूला क्या होता है कि एन इंटू ये एन माइनस थ्री बट यहाँ पे क्या है टू होता है, ठीक है। इस फॉर्मूले को याद रखिएगा। बाकी किसी भी फिगर का अगर आपको पूछा जाए कि वर्ग उसका विकर्ण निकालिए तो इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं, ठीक है। जैसे अगर कभी मान लेते हैं बाई चांस भूल गई तो उसको कैसे याद कर सकते हैं, जैसे मान लेते हैं कि देखिए एक ट्रायंगल का विकर्ण कितना होता है, बोलिए ट्रायंगल का कोई विकर्ण होता नहीं होता है, जीरो विकर्ण होता है। तो यानी कि यहाँ पे देखिए सेटिस्फाइड कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे एन जो होता है वो एन क्या होता है, एन होता है नंबर ऑफ साइड्स, ठीक है, साइड की संख्या होता है। यहाँ पे देखिए ट्रायंगल में कितने साइड हैं, तीन, तो यहाँ पे देखिए तीन रखिए, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए तीन में से तीन घट जाएगा तो कितना बचेगा जीरो, और जीरो को यहाँ पे फिर से यहाँ पे दो से डिवाइड कर दीजिए तो फाइनली कितना इसका जीरो आएगा। यानी कि ट्रायंगल में विकर्ण की संख्या कितना होता है, जीरो होता है, ठीक है। तो इस फॉर्मूले से यहाँ से भी चेक कर सकते हैं, क्योंकि सबसे छोटा जो फिगर होता है क्लोज फिगर कहाँ से बनता है, ट्रायंगल से ही बनता है। अगर मान लेते हैं अगर हम चतुर्भुज का फिगर बनाते हैं, जैसे देखिए यहाँ पे सम एक रेक्टेंगल का या फिर कोई भी एक चतुर्भुज का फिगर बना लेते हैं, तो एक चतुर्भुज में कितने विकर्ण होते हैं, दो विकर्ण होते हैं, तो कैसे हो पता चला, तो यहाँ देखिए इस फॉर्मूले से पता चल गया। जैसे यहाँ पे कितना साइड वाला फिगर चार, तो यहाँ पे चार रखिए, ठीक है। फिर देखिए चार में से तीन जगह कितना, यहाँ पे एक बचेगा, फिर यहाँ पे नीचे दो से डिवाइड कर दीजिए, तो चार को दो से काटेंगे दो बार, यहाँ के फाइनल दो, तो देखिए एक चतुर्भुज में कितने विकर्ण होता है, दो होता है। तो इसी प्रकार के फॉर्मूले से यूज करके हम लोग किसी का भी विकर्ण की संख्या निकाल सकते हैं, ठीक है। जैसे पंद्रह भुजाओं वाले बहुभुज के विकर्णों की संख्या निकालना, ठीक है। तो पंद्रह भुजा वाले का कितना, एन का मान पंद्रह हो गया, यहाँ पे पंद्रह हो गया, पंद्रह में से तीन घटेगा तो कितना, ये बारह हो गया, नीचे आपका दो हो गया, तो दो का टेबल से बारह घटेगा छः बार, पंद्रह छः कितना नब्बे हो गया, ठीक है। यानी कि यहाँ पे पंद्रह भुजा वाले जो विकर्ण की संख्या होगा कितना होगा, नब्बे हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन दो इसका राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए अगला सवाल देखते हैं क्या। देखिए यहाँ पे सिंप्लीफिकेशन का सवाल, ठीक है। तो पहले भी बताए थे कि जो सिंप्लीफिकेशन का सवाल होता है बेसिकली कैसे होता है, ओरली बनाने की कोशिश करा जाता है इसमें, ठीक है, ताकि जल्दी आप बना सके। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले तरीका क्या था, तो पहले डिवाइड का काम करेंगे। तो यहाँ पे देखिए तीन से नौ को डिवाइड करेंगे कितनी बार, तीन बार में होगा, ठीक है। अब देखिए तीन गुना नौ कितना, सत्ताईस हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे कितना था, उन्नीस था। तो यहाँ पे देखिए उन्नीस माइनस सत्ताईस तो कितना होगा, माइनस आठ हो गया, ठीक है। फिर माइनस आठ से चौबीस को डिवाइड करेंगे तो कितना बार में कटेगा, माइनस तीन बार में कट जाएगा, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन चार इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आसान सवाल था, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला सवाल देखते हैं क्या क्या कि छिहत्तर किलोमीटर पर घंटा की गति से चलने वाली एक ट्रेन 450 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 27 सेकंड में पार कर लेती है। तो बोलता है कि ट्रेन की लंबाई निकालिए। तो सबसे पहली बात यहाँ पे देखिए प्लेटफॉर्म का लंबाई दिया तो ट्रेन की लंबाई निकालना है। तो देखिए कोई भी जो ट्रेन होता है, जैसे मान लेते हैं यहाँ पे प्लेटफॉर्म है, ठीक है, अरे मान लेते हैं ट्रेन जा रहा है, तो जब कोई भी प्लेटफॉर्म को जब एक ट्रेन पार करेगा तो दोनों का लंबाई इसमें जुटेगा, ठीक है, क्योंकि पूरा एक ट्रेन का लंबाई, ठीक है, उसके साथ ही साथ उसका पूरे प्लेटफॉर्म, उसके बाद उसका प्लेट पूरे प्लेटफॉर्म की लंबाई, ठीक है, तो दोनों का यहाँ पे क्या होगा, लेंथ जुट जाएगा। यानी कि हम कह सकते हैं कि अगर प्लेटफॉर्म का लंबाई को अगर हम ट्रेन की लंबाई से जोड़ देते हैं तो उसका पूरा डिस्टेंस निकल जाएगा। यानी कि यहाँ पे देखिए प्लेटफॉर्म की लंबाई कितना दिया था, चार सौ पचास दिया था, ठीक है, तो ट्रेन का लंबाई नहीं दिया था, इसको मान लेते हैं यहाँ पे एक्स मान लेते हैं, ठीक है। और ये जो डिस्टेंस, ये जो दूरी है वो क्या है, एक दूरी है, दूरी बराबर फॉर्मूला लगा था चार गुना समय, चाल कितना था, छिहत्तर था, छिहत्तर। यहाँ पे देखिए किलोमीटर पर घंटा में, तो किलोमीटर पर घंटा को जब मीटर पर सेकंड में बदलेंगे तो पाँच बटा अठारह कर देंगे। यहाँ पे सेकंड कितना है, सत्ताईस है, ठीक है। अब देखिए नौ का टेबल से कटेगा नौ दूना अठारह, नौ तो यहाँ पे सत्ताईस, फिर दो का टेबल से कटेगा कितना, अड़तीस बार में कटेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह गुना अड़तीस करिए, पंद्रह ठीक कितना बी एक सौ बीस, हाँ तो चलो कितना बारह, पंद्रह तिया पैंतालीस, पैंतालीस प्लस बारह कितना आपका संतावन हो गया, ठीक है। अब पाँच सौ सत्तर में से क्या करिए, चार सौ पचास घटा दीजिए, तो चार सौ पचास यहाँ पे घटेगा तो कितना होगा, जीरो दो एक, यानी कि एक सौ बीस होगा। यानी कि ट्रेन की लंबाई कितना होगा, एक सौ बीस होगा, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद अगला सवाल देखते हैं क्या क्या कि चार सौ पचास रुपये में एक मेज बेचकर अंकित को पच्चीस प्रतिशत का लाभ हुआ। निकासी बिक्री के दौरान वह अंकित मूल्य पर सोलह पूर्णांक दो बटे तीन परसेंट की छूट देता है। तो बोलता है कि बिक्री के दौरान उसका लाभ प्रतिशत निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहली बात देखिए यहाँ पे क्या है, एसपी दिया था, यहाँ पे प्रॉफिट, यहाँ पे लाभ दिया था, तो यहाँ पे सीपी निकाल लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सीपी निकाल लेंगे यहाँ पे कैसे, तो सबसे पहले यहाँ पे कितना चार सौ पचास था, यहाँ पे पच्चीस परसेंट का लाभ का मतलब यहाँ पे कितना होगा, देखिए यहाँ पे ऊपर में सौ हो गया, नीचे पे कितना एक सौ पच्चीस हो गया, ठीक है। तो देखिए पच्चीस का टेबल से कटिए पच्चीस चौका सौ, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, ठीक है। फिर पाँच का टेबल से कटिए कितना होगा नब्बे बार में, यानी कि नब्बे गुना चार कितना छत्तीस, यानी कि तीन सौ साठ क्या आ गया इसका सीपी आ गया, ठीक है। अब की बार यहाँ पे क्या निकाल लेते हैं, एसपी निकाल लेते हैं। फिर देखिए यहाँ पे अंकित मूल्य पर क्या बोलता है कि सोलह पूर्णांक दो बटे तीन परसेंट का यहाँ पे छूट देता है, तो सोलह पूर्णांक दो बटे तीन का मतलब कितना होगा, एक बटे छः हो गया, ठीक है, यानी कि छः भाग में से एक भाग छूट दे रहा है, तो कि, तो कितना बच रहा है पाँच बटे छः बच रहा है, ठीक है। और पाँच बटे छः का ही भी यहाँ पे एस पी दिया था, कितना दिया था, चार सौ पचास दिया था, ठीक है।
यानी कि हम कह सकते हैं कि यहाँ पे कितना होगा कि पाँच बटे छः गुना पे कितना चार सौ पचास, ठीक है। अब देखिए छः का टेबल से काटे कितनी बार में, छः सात बयालीस, छः पंचे तीस, ठीक है। अब पचहत्तर गुना पाँच करिए कितना, पच्चीस पच्चीस सत्ताईस पैंतीस छत्तीस सैंतीस, ठीक है, तीन सौ पचहत्तर हो गया। यानी कि सी पी कितना था तीन सौ साठ, एस पी कितना था तीन सौ पचहत्तर। तो यहाँ पे देखिए लाभ हो रहा है, कितना का लाभ हो रहा है तो पंद्रह का लाभ हो रहा है, ठीक है। किस पर, तो तीन सौ साठ पर, और परसेंटेज यहाँ पे सौ से गुना कर दीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या करिए, एक जीरो यहाँ एक जीरो यहाँ कर दीजिए। फिर देखिए तीन का टेबल से तीन पच्चीस पंद्रह, यहाँ पे बार बार में कटेगा। फिर दो का टेबल से कटेगा छः बार में, एक कटेगा आपका पाँच बार में। अब यहाँ पे कितना पच्चीस पच्चीस बटे यहाँ पे कितना छः हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए जब पच्चीस को जब छः से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे चार पॉइंट एक सात परसेंट समथिंग इसका आंसर आएगा, ठीक है। यानी कि यहाँ पे ऑप्शन एक इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो बस इतना ही था फ्रेंड्स, कैसे लगा ये वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक अगले शिफ्ट के क्वेश्चन को लेकर के, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।